Good morning my dear student, मैं नीतीश सर आप लोगों के लिए फिजिक्स का अगला वीडियो लेके आया हूँ। हमने जो बेटा आपकी जो फर्स्ट पीडीएफ थी, पहले चैप्टर की पीडीएफ हमने आपको दी थी न्यूमेरिकल की, उसके आपके दो वीडियो आ चुके हैं, उनमें अभी भी आपके न्यूमेरिकल कुछ रह गए हैं, उसी का हम अगला ये आपका पार्ट नंबर नौ लेके आए हैं, ठीक है। इसमें आपके हम आगे के आगे के जो भी आपके न्यूमेरिकल छूट गए थे उन सभी को आगे लगाते हैं। आइए चलो लगाते हैं सवाल, देखते हैं। कल हमने जहाँ तक लगा सवाल लगा लिए थे माय डियर स्टूडेंट, उसके आगे की आज हम बात करेंगे, ठीक है। कहाँ की बात करेंगे? आगे की। तो उसके आगे की आज हम बात करेंगे, तो देखते हैं क्या पढ़ रहे हैं। कल याद होगा किसी को, इसके आगे हमने लगा लिए थे, हमें इतना याद है, अब आप लोग खुद याद रख सकते हैं, ठीक है। देखो सवाल है, समान परमाणु के दो आवेश एक दूसरे, सम देखना, समान परमाणु के दो आवेश एक दूसरे पर दो न्यूटन का बल आरोपित करते हैं, उनके बीच की दूरी जीरो दशमलव पांच मीटर कम कर देने पर उनके बीच बल 18 न्यूटन हो जाता है। आवेशों के बीच की प्रारंभिक दूरी क्या थी और प्रत्येक आवेश का परिमाण क्या है, ये दो चीजें पूछी, ध्यान समझ। आवेशों के मान कैसे हैं? बराबर, यानी उसके कहने का ये मतलब है, ध्यान समझना, उस सवाल ये कह रहा है, इधर देखो, उस सवाल के कहने का मतलब है Q1 है जो Q1 का मान हमने मान लिया x, समझ ध्यान समझना तो ऐसे सही रहेगा। Q1 का मान हमने x मान लिया और Q2 का मान भी हमने कितना मान लिया, x मान लिया। Q1 और Q2 दोनों की वैल्यू हमने x मान ली। क्यों x मान ली? क्योंकि आपको पता है दोनों मान कैसी हैं, समान परिमाण के आवेश है, ठीक। एक दूसरे पर दो न्यूटन का बल लगा रहे हैं, यानी दो बल है, पहले बल लगा रहे हमने मान लिया F1, F1 का जो मान है वो कितना है, दो न्यूटन। पहले ये दो न्यूटन का बल लगा रहे हैं, ठीक। उनके बीच की दूरी, जब बीच की दूरी 0.5 मीटर कम कर दी जाती है तब इनके बीच बल का मान कितना होगा, तब इनके बीच बल का मान हो जाता है कितना, 18 न्यूटन। इनके बीच की दूरी कम कर दी जाती है, कितना मान हो जाता है, 18 न्यूटन का मान हो जाता है। क्लियर है? चलो, जब इनके बीच 18 न्यूटन का मान हो जाता है, अब देखो आगे देखना, देखो आगे हम बात करते हैं, सबसे पहले हम कूलाम का नियम लगाना पड़ेगा, ठीक, सब पता होगा। तो यहां से हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, F small F equal to small F equal to क्या आएगा बताओ, नौ, अरे भगवान कैसा लिख दिया, हाँ यानी इसको हम, ठीक है, इधर देखो साफ करते हैं इसको, अब दिखाई देगा, गड़बड़ हो जाता है। इसका जो मान है, एफ का मान हम कितना होता है फॉर्मूला, नौ इंटू नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, ठीक। और आवेश कितना है, क्यू वन का मान है वो है, पहले लिख लो, आवेश है क्यू वन into Q two, और बीच की जो डिस्टेंस है वो हमने कितनी मान ली, स्मॉल आर स्क्वायर, ठीक। ये आपका अभी हमने सिर्फ फॉर्मूला लिखा है, ठीक है। आगे चलो, जब ये आपका अभी आपने सिर्फ फॉर्मूला लिखा, आगे देखो, आप देखो कैसे लगेगा। जब पहली बार इसके बीच का बल F1 था, F1 का मान कितना है, दो न्यूटन दिया सवाल में, तो जब F का मान दो न्यूटन रख दो, ठीक, दो रख दिया, स्मॉल एफ दो बराबर कितना होगा, दो का मान यहाँ जब रख दोगे तो दो इंटू नाइन इंटू टेन की power nine into nine into ten की power nine into Q one का मान कितना है एक्स, क्यू टू का मान कितना एक्स, दोनों का मान एक्स, ध्यान समझना एक लाइन में। तो यहाँ, यहाँ इस जगह रखेंगे जब बेटा एक्स इंटू एक्स तो क्या हो जाएगा, इस जगह आपकी वैल्यू आ जाएगी एक्स स्क्वायर आ जाएगी, और बीच में इसका मान कितना हो, सॉरी बीच की डिस्टेंस are है तो आर स्क्वायर आएगी। कोई दिक्कत यहाँ तक पहले बताओ, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक। फिर इनके बीच बल कितना कर दिया जाता है, अठारह न्यूटन का, तो यहाँ दो की जगह कितना मान हो जाएगा बेटा, ध्यान समझना, जो यहाँ टू लिखा है उसकी, उसकी जगह आपका मान हो जाता है अठारह, अठारह मान हो जाता है, ठीक। इस जगह आपकी वैल्यू वही रहेगी नाइन इंटू टेन की, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन इंटू आवेश भी वही रहेंगे, वो चेंज नहीं होते, यानी एक्स स्क्वायर, ठीक। लेकिन बीच की डिस्टेंस कितनी, जीरो पॉइंट फाइव कम हो जाती है। जीरो पॉइंट फाइव का मतलब है पहली दूरी आर थी तो जीरो पॉइंट फाइव कम कर दो, यानी जीरो पॉइंट फाइव, और फिर इसका क्या लगाएँगे, होल वर्ग। ये दो समीकरण आपके यहाँ से बने। ये किस किस को समझ में नहीं आया बताओ, यहाँ तक क्लियर है? बिल्कुल छोटा सा बताया हमने तरीका। फिर देख लो, जब भी देखो, जब इनके बीच बेटा बल दो न्यूटन का था तो एफ का मान हमने दो न्यूटन रख दिया, two into nine into ten की power nine into x square बटे आर स्क्वायर, और फिर इसके बीच दो की जगह कितना मान हो गया अठारह, तब इसका मान हो गया two into four two sorry अठारह ten sorry nine into ten की power nine into x square बटे बीच की दूरी कम हो गई जीरो पॉइंट फाइव। दूसरा मेरे कहने का मतलब एक समीकरण ये और दूसरा समीकरण ये, ये आपके दो समीकरण बन गए, बन गए। अब आप क्या करेंगे, इन दोनों को आपस में एक दूसरे से भाग दे दो। देखो ध्यान से, वन अपन नौ गुण नाइन इंटू टेन की power nine, nine into ten की power nine cancel, okay, x square से एक्स स्क्वायर कैंसिल। जब ये कैंसिल हो गया आपके पास क्या बचा,
बता रहे बता रहे। डॉक्टर ने पूछा क्यों नहीं फोन करो। मैंने फोन करो तो पूछा
देखो अब सुनो, अब वैल्यू कितनी बची, देखो ऊपर हमारे पास कितना बचा टू, ध्यान समझना, ऊपर हमारी वैल्यू कितनी थी टू, नीचे जब हमने उसको नीचे डिवाइड कर दिया तो कितना आ गया two upon eight, eighteen, sorry eight का एट, एटीन आ गया, यानी ऊपर मान था दो, नीचे कितना था अठारह, दो बटे अठारह, और नाइन इंटू टेन पावर नाइन से दोनों कैंसिल हो गया, एक्स भी कैंसिल हो गया। अब मेरे पास क्या बचा, देखो ध्यान से, ऊपर बचा वन अपॉन एक्स स्क्वायर, नीचे बचा सॉरी ऊपर बचा आपका वन अपॉन आर स्क्वायर, और नीचे आपकी वैल्यू बची है one upon R minus zero point five, zero point five का होल वर्ग बचा है।
जीरो पॉइंट फाइव का होल वर्ग बच्चा। अब देखो इसको जब डिवाइड करेंगे तो सुनो, ये जो नीचे वाली वैल्यू है यानी are minus zero point five ये ऊपर पहुंच जाएगी, तो ये आपकी वैल्यू ऊपर पहुंच जाएगी यानी are minus zero point five. ध्यान समझना, are minus zero point five का होल वर्ग, ये वैल्यू आपकी कहाँ पहुंच जाएगी, ऊपर पहुंच जाएगी। और जो ऊपर ये जो ये मान था ये कहाँ आ जाएगा, स्मॉल are square, ये वैल्यू आपकी नीचे आ जाएगी। बन गया। फिर देख लो ये जो मान है जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये, क्योंकि यहाँ पर एक बचेगा, एक बटे are minus zero point five ये ऊपर पहुंच जाएगा और जो ऊपर वाला था वो नीचे आ जाएगा। ठीक, अब देखो, अब जरा यहाँ से देखो कौन सी चीज़ ऐसी है जो आपकी डिवाइड हो रही है, कोई चीज़ दिख रही देखो हमें दिख रही टू से अगर हम दो, दो को अठारह से काटें, दो नेम अठारह, यहाँ पर वन बचेगा। अगर यहाँ से मल्टी कैंची मल्टी गुणा कर दें तो आर स्क्वायर गुणा जैसी आप एक में गुणा करेंगे तो आपका यहाँ से मान आएगा आर स्क्वायर. कितना मान आएगा, आर स्क्वायर. आर स्क्वायर मान आ गया, ठीक। आर स्क्वायर फिर नाइन का मल्टीप्लाई इसमें कर देंगे तो ये हो जाएगा नाइन ब्रैकेट में small R minus zero point zero point five का होल वर्ग। ध्यान समझना, small R square is equal to small R square बराबर नौ bracket R minus zero point five का होल वर्ग बन गया। अब इस जगह से एक स्टेप, अब बच्चे क्या करेंगे, इस जगह से अंदर ए माइनस बी का होल वर्ग लगा के फिर खोलेंगे, यही तो करेंगे, बस यहीं से ये सवाल की कैलकुलेशन बढ़ जाएगी। ठीक है, यही तो आपको देखना है कहाँ कैलकुलेशन कम कैसे पड़ेगी। इसको होल वर्ग नहीं खोलना, ध्यान से देखना, इस तरफ नाइन लिखा है और इसे स्क्वायर लिखा। जब भी ऐसी कंडीशन बने आप सिंपल सा वर्गमूल लेने की कोशिश करो। तो देखो आर स्क्वायर का वर्गमूल लेंगे तो कितना आ जाएगा आर, आर स्क्वायर का वर्गमूल कितना आ जाएगा आर, नौ का वर्गमूल लेंगे कितना आ जाएगा थ्री, ध्यान समझना, आर स्क्वायर का वर्गमूल आर आ जाएगा, नाइन का वर्गमूल थ्री आ जाएगा और ये हमारा आ जाएगा R minus zero, R minus zero point five, कितना हो जाएगा are minus zero point five, और स्क्वायर से वर्गमूल उसका भी ले लें, हो गया वर्गमूल, आर स्क्वायर का वर्गमूल आर आ गया, नौ का वर्गमूल तीन आ गया, are minus zero point five का होल वर्ग का वर्गमूल are minus zero point five आ गया, हो गया। अब इसके बाद क्या करना है, बस कुछ नहीं करना, गुणा करना है। कैसे देखो, ये हमारा स्मॉल are बना, ये हमारा स्मॉल are बना, इस थ्री का, अब, अब तो बहुत अच्छी कैलकुलेशन, थ्री का अंदर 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 मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री are minus पाँच तिया पंद्रह यानी one point five, one point five बन गया। अब देखो कहाँ तुम्हें दिखाएं, वन पॉइंट फाइव बन गया यानी आर माइनस, ठीक हमारा कितना बना इधर देख लो, हमारा वहाँ पर वैल्यू बन गई, क्या बन गई, हम्म, भूल गए हम भी, हाँ आर माइनस थ्री आर, ठीक है कोई बात नहीं। तो ये उधर जब जाएंगे तो three R plus R is equal, गलत हो गया, पेंसिल लो पहले, पहले हम उसको लिख लें तब तुम नहीं तुम लोग कंफ्यूज हो जाओ, समझ में नहीं आएगा कि ये वैल्यू हम कहाँ से बता रहे हैं। आगे देखो हम देखो इधर हमारा मान कितना है, स्मॉल are equal to उधर हमारा कितना लिखा है थ्री आर माइनस कितनी वैल्यू आ रही one point five, one point five आ रहा। अब हम क्या करेंगे, वन पॉइंट फाइव को इधर ले आओ, तो one point five is equal to ये हमारा कितना हो जाएगा थ्री आर, और ये आर उधर जाए कितना हो स्मॉल are, three are में से एक आर लेस करेंगे तो कितना बचेगा टू आर इक्वल टू कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, कितना हो जाएगा two R equal to one point five. तो अगर स्मॉल are का हम मान निकालेंगे, स्मॉल are का मान कितना आ जाएगा, इसका मान आ जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव, कितना आ जाएगा zero point seven five. Small R की जो वैल्यू होगी वो आपकी हो जाएगी small R equal to zero point seven five, यही आ जाएगी उन दोनों आवेशों के बीच की दूरी। लग गया कितना इजी तरीका। अब अगर वहां पर बेटा ए प्लस बी का ए माइनस बी का होल वर्ग खोलते, फिर नौ का मल्टीप्लाई करते, फिर आर, तो तुम फिर गुणनखंड करने पड़ते, ठीक है, बहुत बड़ा हो जाता है, सॉल्व करने में बहुत दिक्कत होती है आपको, ठीक है। तो स्मॉल are की वैल्यू आ गई जीरो पॉइंट सेवन फाइव। अब यहां से आवेश और पूछा है तो इस स्मॉल are का जो मान आया है बेटा, इस स्मॉल are का मान चाहे तो समीकरण एक में रख दो, चाहे समीकरण दो में रख दो, वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब तो इतना तो कर ही लोगे। ओके, नेक्स्ट सवाल की तरफ चलें, ठीक, धन्यवाद, आगे चलें। अगला सवाल आपका है, क्या है सवाल देखो, अगला सवाल है कि दो ऋणावेशित धूल के कणों के बीच की दूरी कितनी बीच की दूरी है, तीन का है एम एम, यहाँ एम एम होता है, ऊ जो होता है इंग्लिश कंप्यूटर में एम से ऊ बनता है, ठीक है, तीन एम एम है, ठीक है, <laughs> जो ऊ है, मैम एम होता है, एम से ऊ बनता है हिंदी में। दो ऋणावेशित धूल के कणों के बीच की दूरी एक एम एम है और, और भी एक दूसरे को च-, और वे भी नहीं, और वे, और वे क्या करते हैं, और वे एक दूसरे को चार न्यूटन के बल से प्रतिकर्षित करते हैं। क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। यदि एक का आवेश दूसरे का चार गुना हो, ध्यान समझना, यदि एक का आवेश दूसरे का चार गुना हो, बस सवाल को पहले यहां से पकड़ो फिर, फिर समझ में आएगा। मान लो मेरे पास दो आवेश हैं, एक क्यू वन आवेश है और दूसरा क्यू टू आवेश है। ध्यान समझना क्या कहा, एक अगर क्यू वन आवेश है दूसरा क्यू टू आवेश है, ठीक, एक क्यू वन आवेश है तो दूसरा क्यू टू आवेश है। सब अब यहां से देखो, यदि एक का आवेश दूसरे का चार गुना हो तो उन्हें आवेशित करने वाले इलेक्ट्रॉनों की अलग-अलग संख्या ज्ञात करो। ये बात की चीज है। उसने कहा एक का जो आवेश है वो दूसरे का चार गुना है, कैसे देखो, हमने मान लिया बेटा, हम मान के चल रहे, माना क्यू टू पर आवेश एक्स है, ध्यान समझना, हमने क्या मान लिया, हमने मान लिया क्यू टू पर जो आवेश है वो एक्स है, ठीक। तो जब क्यू टू पर आवेश एक्स है तो क्यू वन पर फोर एक्स होगा। क्यों होगा, क्योंकि सवाल में कहा है कि एक पर जो आवेश है वो दूसरे का चार गुना है, ठीक, इतना क्लियर है। क्या कहा उसने, कहा एक पर जो आवेश है वो दूसरे का चार गुना है, तो क्यू टू का मान एक्स है तो क्यू वन का मान कितना आ जाएगा, फोर एक्स, चार गुना है, ठीक।
उनके बीच में बल कितना लग रहा है, चार न्यूटन का, यानी एफ का मान हमें दिया है चार न्यूटन, चार न्यूटन दिया है। एफ का मान कितना दिया है, चार न्यूटन, एफ का मान चार न्यूटन दिया है। और कुछ दिया है, हाँ, उनके बीच की दूरी एक एम एम है। आप सुनना, स्मॉल are का मान एक एम एम है, सब याद होगा, एम एम को मीटर में चेंज करोगे दस की पावर माइनस तीन, यानी स्मॉल एम का मान दिया है दस की पावर माइनस तीन, यानी स्मॉल are बराबर दस की पावर माइनस तीन ये मान है। इतना क्लियर है यहाँ तक? अब तो यहाँ तक समझ में आएगा जितनी वैल्यू मानी, वैल्यू मानी सवाल आधा लग गया। देखो अब लगा दो कूलाम का नियम, क्या लगाएँगे, एफ बराबर यही तो होता है, यानी स्मॉल एफ कैपिटल एफ, हाँ small F equal to nine into nine into ten की power nine into Q one into Q two upon R square, यही होता है Q one into Q two बटे आर स्क्वायर। ठीक, आप देखो इनके बीच बल कितना लग रहा है, बल एफ का मान कितना दिया चार, एफ का जो मान दिया है वो दिया है चार न्यूटन, ठीक। और ये जो मान है कितना है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, कितना दिया है, नाइन सॉरी फोर, चार बराबर नौ गुण नाइन इंटू नाइन की power nine into Q one का मान हमें सवाल में दिया है कितना है, फोर एक्स, क्यू टू का मान कितना दिया एक्स, और क्यू वन का मान, सॉरी स्मॉल are का मान सवाल में दिया है दस की पावर माइनस तीन, और इसका जब होल वर्क कर देंगे तो ये हो जाएगा दस की पावर माइनस सिक्स। ठीक, कोई दिक्कत यहाँ तक पहले बताओ, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक, ठीक आगे चलो। अब सवाल में कोई चीज़ तुम्हें ऐसी दिख रही होगी my dear student जो आपको कैंसिल होती हुई दिख रही है। देखो ये फोर और ये फोर कैंसिल हो गया, कैंसिल, ये फोर और ये फोर कैंसिल, ठीक। अब इसको उधर, उधर ले चलो पलट के, ठीक है, ऐसे कैसे ले चलो, देखो ऐसे, पहले तो इसको देखो, पहले इसको एक लाइन यहीं लिख लो, यहाँ पर हमारा वन बचेगा, ठीक, वन लिख लिया, वन लिख लिया, ठीक। ये हमारा नाइन लिखा है, इसको नाइन को ऐसे ही लिख दिया, इंटू कर दिया, ध्यान समझना। ये हमारा लिखा है दस की पावर माइनस सिक्स लिखा है, तो दस की पावर माइनस सिक्स बटे में लिखा है, जब ये ऊपर जाएगा तो किसका हो जाएगा, प्लस का, यानी ये हो जाएगा दस की पावर नौ छः पंद्रह, दस की पावर पंद्रह बन गया। तो ये हो गया एक बराबर नौ गुणे दस की पावर पंद्रह इंटू एक्स इंटू एक्स, देखो एक्स ये लिखा है, एक्स इंटू एक्स दोनों का मल्टीप्लाई आप करेंगे तो आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यानी यहाँ, यहाँ से मेरा जो आंसर आ गया वो आ गया एक बराबर एक बराबर नौ गुणे दस की पावर पंद्रह गुणे एक्स स्क्वायर आ गया मान। हमसे मान किसका पूछा है, हमसे एक्स स्क्वायर का मान पूछा है, तो इसका हम क्या दे देंगे भाग, तो इसका जब भाग देंगे तो ये हमारा हो गया x square is equal to आ गया एक्स बराबर इज इक्वल टू नाइन का इधर भाग दे देंगे तो ये बन जाएगा एक बटे नौ, बनेगा क्या बनेगा एक बटे नौ इंटू, ध्यान समझना, एक बटे नौ इंटू ये दस की पावर पंद्रह है, ये दस की पावर पंद्रह पहले हमने यहाँ लिख लिया, ध्यान समझना, कैलकुलेशन को हमेशा देखो आप सवाल लिख लिया। अब देखो आपको पता है बेटा, जब भी हम किसी संख्या का वर्ग करते हैं, क्या करते हैं? वर्ग। जब भी हम किसी संख्या का वर्ग करते हैं तो जो मेरी पावर होती है, पावर कैसी हो जाती है? दुगनी हो जाती है। जब हम पावर होती है, पावर कैसी हो जाती है? दुगनी हो जाती है। लेकिन जब हम किसी संख्या का वर्गमूल लेते हैं तो पावर आधी होगी। वर्ग करेंगे तो दुगनी और आधी वर्गमूल लेंगे तो आधी हित होगा। अब देखो, लेकिन मेरे पास पंद्रह है, पंद्रह की पावर आधी होंगी नहीं, पंद्रह की पावर आधी होंगी क्या? नहीं होगी। जब पंद्रह की पावर आपकी आधी नहीं होगी तो हम क्या करेंगे? तो हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे दस से पहले मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो कैसे, देखो इसमें भी दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, ध्यान समझना, और ऊपर भी दस से मल्टीप्लाई कर देंगे। कर दिया तो ऊपर आपका हो जाएगा टेन, नीचे आपका मान आ जाएगा नाइन इंटू टेन की पावर सिक्सटी बन गया। तो यहाँ से जो मान आ गया वो आपका आ गया कितना, एक्स, एक्स स्क्वायर बराबर नौ बट एक्स स्क्वायर बराबर दस बटे नौ गुणे दस की पावर नौ। चलो आगे देखते हैं क्या बोला। अब यहाँ देखो, यहाँ से जो आपका आंसर आया वो क्या है, एक्स स्क्वायर बराबर दस बटे नाइन इंटू टेन की पावर सिक्सटी, सही है। तो यहाँ से आपका आंसर कितना आ गया, यहाँ से आपका आंसर आ गया एक्स स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर बराबर दस बटे नौ गुणे दस की पावर नौ, कितना आ गया, यहाँ से आपका आंसर आ गया एक्स स्क्वायर बराबर दस बटे नौ गुणे दस की पावर सोलह, सॉरी नौ गुणे दस की पावर सोलह आ गया। अब अगर अब यहाँ से हम लेंगे वर्गमूल, क्या लेंगे, वर्गमूल, लो वर्गमूल। चलो इस जगह जब आप वर्गमूल लेंगे तो देखो एक्स स्क्वायर का वर्गमूल सीधा सीधा एक्स निकल आएगा, निकल आएगा। और यहाँ जो टेन लिखा है, तो शुरू पहले तो हमने लिखा यहाँ वन, वन लिखा, नाइन का वर्गमूल हो जाएगा थ्री, और दस की पावर सोलह का जब वर्गमूल लेंगे तो यहाँ से वर्गमूल आ जाएगा दस की पावर आठ। यहाँ तक कोई दिक्कत पहले ही बताओ, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, सवाल बिल्कुल इजी तरीका था। और इंटू क्या आ जाएगा, इंटू, इंटू रहेगा, इंटू रह गया, ठीक, इंटू हो गया। और अब हमारा देखें ध्यान समझना, यहाँ से ऊपर का वर्गमूल वन आ गया, नाइन का वर्गमूल थ्री आ गया, इंटू दस की पावर एट आ गया, और टेन जो लिखा है टेन का वर्गमूल आप लेंगे। अब देखना टेन, सबसे पहले तो ये बताओ किसके पास में होगा, ध्यान समझना, टेन का मुझे वर्गमूल लेना है लगभग में, ध्यान समझना। तो मुझे पता है बेटा टू का होता है वर्ग फोर, दो का वर्ग होता है चार और तीन का वर्ग होता है नौ, तो तीन का वर्ग नौ और चार का वर्ग सोलह, चार का बहुत ज्यादा हो जाएगा। इसका मतलब हमें पता चल गया कि जो टेन होगा वो लगभग नाइन के वर्ग के पास में होगा। किसके वर्ग के पास में? नाइन के वर्ग, सॉरी थ्री, नाइन तो वर्ग नहीं, किसके नाइन वर्ग होगा, किसके वर्ग के, टेन के वर्ग, ठीक है। थ्री का ही तो वर्गमूल होगा, मतलब थ्री के वर्ग के पास में होगा, थ्री से कुछ पॉइंट होगा। तो यानी हमारा जो नाइन होगा वो थ्री और पॉइंट वन, तो यही इसका वर्गमूल हो गया, लग गया। कितना हो गया? थ्री पॉइंट वन। तो लगभग इसका लगभग बता रही, तो ये आंसर आ जाएगा थ्री पॉइंट वन, और इसको सॉल्व कर देंगे, ये इसका आंसर हो जाएगा, लग गया, लग गया। तो ये आपका क्या आ गया? ये आपका एक्स का मान आ गया। किसका मान आ गया? एक्स का, ठीक है, ये एक्स का मान आ गया, ठीक। आगे चलो, सवाल हमसे पूछा क्या है पहले तो ये देखो। अब सुनो, अभी तो एक्स का मान आया, सवाल में पूछा क्या हमसे? देखो हमसे पूछा था कि तो उन्हें आवेशित करने वाले इलेक्ट्रॉनों की अलग-अलग संख्या ज्ञात कीजिए। इलेक्ट्रॉन पर आवेश इतना है, ठीक, इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना इतना है। चलो आगे चलो, उन पर अलग-अलग मान पूछा है, ठीक है, आगे देखो, उन पर अलग-अलग आवेश का मान ज्ञात कीजिए। चलो आगे देखो, अब देखो एक्स स्क्वायर रहा। अब हमें पता है Q1 जो था, Q1 का मान कितना दिया है? फोर एक्स, हमने दिया का माना था, पीछे माना था, Q1 का मान माना था हमने फोर एक्स, Q1 का फोर एक्स माना था, तो Q1 की जगह हम यहाँ रखेंगे फोर एक्स। ध्यान समझना, फोर एक्स नहीं, ऐसे नहीं लिखो, ऐसे लिखो, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाएगी आपको सब, जैसा लिखा है ऐसे ही रहने दो, तो क्लियर समझ में आएगा। तब देखो Q बराबर होता है एन ई, होता है लला, क्या होता है Q बराबर एन ई, तो Q1 लिखा इसलिए हमने लिख दिया एन वन ई, और यहां से हमारा हो जाएगा फोर एक्स हो जाएगा। और हमसे किसका मान पूछा, इलेक्ट्रॉनिक संख्या एन, तो यहां से हो जाएगा स्मॉल एन इक्वल टू हो जाएगा फोर एक्स अपॉन ई, क्या हो जाएगा small, small N equal to हो जाएगा फोर एक्स अपॉन ई। अब सुनो, फोर इंटू एक्स का मान ये जो हमने निकाला, चाहे ये रख दो, चाहे तो एक और तरीका है, इसका मान यहाँ पर सवाल में कब ऐसे भी दिया, मुझे याद नहीं है सही से, कि यहाँ जो टेन होता है, टेन का वर्गमूल उन्होंने दिया अंडर रूट टेन बटे थ्री इंटू टेन की पावर माइनस एट। कितना सरल, वर्गमूल भी नहीं निकालना, सही है, under root ten upon three into ten की पावर माइनस एट, सही है। तो यहाँ जो एक्स दिया है, एक्स का मान हम इतना ही रख सकते हैं, कितना बताया हमने, अंडर रूट, तो पॉइंट पर रख दो, कोई दिक्कत हो नहीं, under root ten upon three into ten की पावर माइनस एट, ध्यान समझना, टेन की पावर माइनस एट, और अपॉन में क्या लिखना, अपॉन में आपको लिखना ई, स्मॉल ई का मान वो नहीं लिखना एक दशमलव छह वाला नहीं, देखो सवाल में दिया है, कितना दिया है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश दिया है, वो दिया है पांच बटे तीन गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस दिया है, मिल गया आपको, देखो दिया होगा आपको, हाँ पांच बटे तीन गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस, ये इसका मान दिया है सवाल में, ठीक है। अच्छा चलो आगे चलो, अब यहाँ से स्मॉल ई का मान कितना दिया है, पाँच बटे तीन इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस, यही दिया, उन्नीस सही दिया था बेटा, हाँ ठीक है, कलर चेंज करना, ठीक है, उन्नीस दिया, एक बार फिर देख लें, उन्नीस सही है, हाँ उन्नीस दिया, ठीक। अब देखो ध्यान से देखना, ये थ्री से थ्री कैंसिल, दस की पावर उन्नीस जाएँगी, ये फाइव बची, तो फाइव बचेगा, ये जब ये कैंसिल हो गया फाइव यहाँ बचेगा बेटा, फाइव बचेगा, ठीक, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो यानी हमारा यहाँ से आंसर आ जाएगा चार बटे तीन, नहीं सॉरी चार बटे पाँच अंडर रूट टेन इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस लिखिए, जब ऊपर जाएँगे प्लस के उन्नीस में से आठ कम कर दो तो बचेंगी प्लस की ग्यारह, कितनी बचेंगी ग्यारह, यही आपके इलेक्ट्रॉनों की संख्या आ जाएगी। लग गया, तो ये आपकी इस प्रकार एक्स वन, अब इसमें एक्स का गुणा निकाल लेंगे, कोई दिक्कत पहले ही बताओ, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल सिंपल तरीका है, क्योंकि चार हट जाएगा वो एक्स का, देखो फोर ये क्यू वन का मान और जब ये फोर हट जाएगा क्यू टू का मान आ जाएगा। समझ में आया? ठीक, समझ में तो आना चाहिए थोड़ा सा, बहुत ये तरीका से एक एक स्टेप बताने की कोशिश की आपको हमने। चलो देखो, दो धन आवेश क्या है, दो धन आवेश, दो धन आवेश जो कि परस्पर जीरो दशमलव एक मीटर की दूरी पर हैं, दो धन आवेश जो कि परस्पर जीरो दशमलव एक मीटर की दूरी पर हैं, एक दूसरे को 18 न्यूटन के बल से प्रतिकर्षित करते हैं। यदि दोनों आवेशों का योग न हो तो उनके अलग-अलग मान ज्ञात किए। ध्यान समझना, बहुत बढ़िया सवाल है। दो धन आवेश जो कि परस्पर एक मीटर की जीरो दशमलव एक मीटर की, यानी स्मॉल are का जो मान दिया वो सवाल में दिया जीरो दशमलव एक मीटर, यानी एक और तरीका हम बताएँ, पावर में लिखो बहुत अच्छा रहेगा, पॉइंट का कैंसिल, पॉइंट का भी आपको, पॉइंट का, पॉइंट की भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। ये भगवान बेर बेर ऊपर भाग जाता है। <laughs> अरे तो पेंसिल ही नहीं आ रही, रूठ गई पेंसिल, बोली अब ना पढ़ाओ है। <laughs> देखो स्मॉल are का मान 0.1 मीटर लिखा है, यानी अगर हम इसे लिखेंगे तो ये हो जाएगा स्मॉल are बराबर 10 की पावर माइनस एक मीटर हो गया। जीरो, हम क्या लिखेंगे, यहां से लिखेंगे स्मॉल are बराबर 10 की पावर माइनस एक मीटर लिख लिया। एक दूसरे को कितने बल से, 18 बल से, यानी कैपिटल एफ का जो मान दिया है वो हमें दिया, कैपिटल एफ का मान दिया है 18 न्यूटन। कितना दिया है, कैपिटल एफ, कैपिटल एफ का जो हमें मान दिया है सवाल में वो हमें दिया है 18 न्यूटन सवाल में दिया है, ठीक। यदि दोनों आवेशों का योग, हमसे ये बोल रहा है आवेशों का योग दे रहा है Q one plus Q two, सही है, Q one plus Q two, इन दोनों का जो योगफल है वो कितना दे रहा है, 9, ध्यान समझना, ठीक। बीच की दूरी 10 की पावर माइनस एक मीटर, बल दिया 18 न्यूटन और दोनों आवेशों का योग दिया है Q one plus Q two बराबर 9, ठीक है, 9 दिया है।
नौ दिया, तो उनके अलग अलग मान ज्ञात करना है। हमें क्या ज्ञात करना है, उनके अलग अलग मान ज्ञात करना है। चलो देखो सवाल देखो, सेम टू सेम लिखेंगे कैसे, देखो Q one Q one Q two मानना, चल देखो तो हमें सबसे पहले तो देखो हम डायरेक्ट लिख रहे हैं, ठीक है। कूलाम के नियम में बल कितना दे रहा, अठारह न्यूटन का दे रहा, यानी हम यहाँ एफ का मान अठारह लिखेंगे, फॉर्मूला तो अभी बताई था अठारह इंटू इंटू इस जगह क्या लिखेंगे, नाइन इंटू टेन की पावर कितना होगा, नाइन, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन होगा, इंटू क्या आएगा, Q one into Q two, Q one into Q two बटे बीच की दूरी दस की पावर माइनस वन है, इसका जब वर्ग करेंगे तो हो जाएगा दस की पावर माइनस टू। देखो सिंपल सा सवाल बताओ, लग सिंपल तरीका से लगा सवाल, ठीक आगे चलो। क्यू वन सही है, हाँ ठीक है, दस की पावर माइनस टू है। अब हम आगे क्या करेंगे, इसको पहले सॉल्व कर लो, तो ये सेम इसे यहाँ से काट दो, अच्छा पहले लिख लो बाद में समझाएंगे, ठीक है। अठारह बराबर नाइन इंटू दस की पावर माइनस टू, जब बेटा ऊपर जाएंगे तो किसके हो जाएंगे, प्लस के, तो नौ और दो कितना हो जाएगा ग्यारह, यानी दस की पावर ग्यारह, वो भी दस की पावर ग्यारह प्लस हो जाएगी, हाँ दस की पावर ग्यारह इंटू क्या हो जाएगा, इंटू बनेगा आपका Q one into Q two बनेगा, Q one into Q two बनेगा। आप जरा ध्यान से देखना इसमें कौन सी चीज आपकी ऐसी है जो आपको ये लग रही हो डिवाइड होगी। देखो नौ से काट दो, नौ दूनी अठारह, कट गए, नौ दूनी अठारह, यानी हमारा जो मान निकलेगा वो निकलेगा Q one into Q two, ध्यान समझना, Q one into Q two is equal to Q one into Q two, Q one into Q two बराबर दस की पावर ग्यारह, इधर बेटा गुणा में उधर जाएंगे किसमें हो जाएंगी भाग में, बटे में है तो प्लस में है, जब ये पा-, जब ये दस की पावर ग्यारह ऊपर जाएंगी यानी टू तो पहले ही से लिखा, ध्यान समझना, दस की पावर ग्यारह नीचे होंगी, नीचे से ऊपर लिख दो सीधा सीधा, यानी हमारी यहाँ पावर हो जाएंगी दस की पावर माइनस ग्यारह, सही है। यानी हम मेरे कहने का मतलब Q one plus Q two का मान सवाल में दिया है, Q one plus Q two का मान सवाल में दिया, वो दिया है नौ, और Q one into Q two का मान सवाल में दिया है दो गुणे दस की पावर माइनस ग्यारह, ठीक है। अब हमें सॉल्व करना है, चलो आओ अगले पेज पे आओ, ये तो आएगा नहीं है? <laughs> चलो देखो अब हम क्या करेंगे my dear student, इसमें हम क्या करेंगे, देखो ऐसे करेंगे, Q one into Q two, अब इस लाइन को ध्यान से देखना, ट्रिक को कैसे सॉल्व करें, Q one into Q two, ये जो टू लिखा है बेटा इसमें एक जीरो बढ़ा दो, यानी टू की जगह हमने कितने लिख दिए बीस, जब दो में एक जीरो बढ़ा दी बीस कर दिए तो पावर ग्यारह थी, निगेटिव पावर बढ़ जाएंगी, ग्यारह की जगह कितनी पावर हो जाएंगी बारह। क्यों किया इसलिए बता रहे, क्योंकि फैक्टर करने के लिए हमने किया। अब हमने क्यों किया बता दें, देखो ये जो 10 की पावर 12 इसको दो जगह बांटो, आराम से बांट लोगे। क्यों? 10 की पावर छः, 10 की पावर माइनस छः इंटू दस की पावर माइनस छः। ये माइनस छः हमने क्यों किया ये भी बता दें। ये माइनस छः हमने इसलिए किया कि 10 की पावर माइनस छः क्यू वन का मान और 10 की पावर माइनस छः क्यू टू का मान, दोनों गुणा में 10 की पावर माइनस छः इंटू दस की पावर माइनस छः, दोनों को जोड़ दोगे तो आपका बन जाएगा 10 की पावर माइनस बारह। सही है, आप समझ में आया? यानी 10 की पावर माइनस जो 12 है ये आपको ये बता रहे हैं कि 10 की पावर माइनस बारह जो आपको वैल्यू दी है ये वैल्यू माइक्रो कूलाम में दी है। किसमें? माइक्रो कूलाम में, क्योंकि 10 की पावर माइनस छः माइक्रो होता है, माइक्रो कूलाम इसका, माइक्रो इसका, माइक्रो इसका, दोनों को जोड़ दिया तो 10 की पावर माइनस बारह बन गया। तो इसे आप हटा दें, क्या कर दें? हटा दें। यानी हमारे कहने का मतलब यहां से बन जाएगा Q one into Q two, Q one plus Q, Q one into Q two का मान ये 20 आ जाएगा। क्या मान आ जाएगा? 20। और ये वैल्यू भी आपकी माइक्रो कूलाम में होगी और ये भी micro sorry micro coulomb square बनेगा, यहाँ से क्या बनेगा? स्क्वायर। ठीक है, बात समझ गए? तो इसलिए लगाने की जरूरत नहीं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो ये वैल्यू आपकी माइक्रो कूलाम संबंधित है। यानी अब देखो यहाँ ध्यान से देखना, Q1 plus Q two का मान 9 दिया है और Q1 one into Q two की वैल्यू 20 निकल रही है सवाल से। अब दोनों की अगर आप अलग अलग वैल्यू निकालें, क्या निकालें? अलग अलग वैल्यू। Q1 का मान अगर आप यहां से निकालें, फैक्टर करते हैं Q1 plus Q two, आराम से लग जाएगा सवाल। इस देखो तरीका तो वैसे बहुत है, ठीक है, तरीका तो आपके बहुत है। कैसे? एक तो मान लो इसको Q1 को नहीं ए, बटे में कर लो, फिर फैक्टर कर लो, गुणनखंड बना लो, ठीक है। मेरा तरीका देखो, 20 को ऐसे तोड़ो दो जगह तो दोनों का योगफल कितना हो जाए? 20 को दो जगह ऐसे डिवाइड करो कि दोनों का योगफल 9 हो जाए। देखो तो हम फोर नाइन को दो जगह ऐसे तोड़ते हैं, five plus four, five plus four करेंगे तो पांच चार कितने हो गए? नौ हो गई। और और बीस को भी ऐसे ही हम तोड़ देंगे, फाइव और फोर कैसे? क्योंकि अगर गुणा करेंगे तो पांच चौको बीस और पांच चार नौ, दो, दोनों आपके जो भी नियम है दोनों, दोनों नियम फॉलो कर रहा है, चाहे जैसे सॉल्व कर लो, अब तो आपकी मर्जी, फॉलो कर रहा है। यानी हम ये कह सकते हैं Q1 का मान आ जाएगा, कूलाम में नहीं आएगा, माइक्रो कूलाम में, क्योंकि 10 की पावर माइनस बारह जो हमने अलग कर दिए माइक्रो आंसर आएगा। Q1 का मान आ गया 5 माइक्रो कूलाम और Q2 का मान आ गया 4 micro coulomb. Is that clear? यहां तक समझ में आया? ठीक, आगे चलो। यदि शुद्ध जल का परावैद्युतांक 18 हो तो इसकी निरपेक्ष वैद्युतशीलता कितनी होगी? ये तो बिल्कुल सिंपल तरीका है। देखो यदि शुद्ध जल का परावैद्युतांक 81 है, क्या है? परावैद्युतांक माध्यम शुद्ध जल का, दूध का माध्यम है, शुद्ध जल का परावैद्युतांक कितना है? इक्यासी है, के बराबर इक्यासी। निरपेक्ष वैद्युतशीलता तो क्या पूछा? एप्सिलॉन, एप्सिलॉन बराबर क्या होता है फॉर्मूला? एप्सिलॉन बराबर एप्सिलॉन जीरो इंटू के, यही फॉर्मूला होता है। क्या होता है? एप्सिलॉन बराबर एप्सिलॉन जीरो इंटू के, सही है। तो यहां से फॉर्मूला होता है एप्सिलॉन बराबर एप्सिलॉन जीरो इंटू के, ठीक है।
एप्सिलॉन बराबर एप्सिलॉन ज़ीरो इंटू के, और यहाँ से यहाँ से जब जब इसका मान निकालेंगे तो इसका मान कितना होता है? आठ दशमलव आठ पाँच, यही तो होता है। आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की पावर माइनस बारह, ठीक। और इसमें कितने का गुणा करेंगे? इसमें इक्यासी का मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल सा है, फिर देख लो, बिल्कुल सिंपल तरीका से, ठीक है, बिल्कुल सिंपल तरीका से। हमसे एप्सिलॉन ज़ीरो का मान पूछा, सॉरी एप्सिलॉन का मान पूछा, एप्सिलॉन का मान, तो एप्सिलॉन बराबर हो जाएगा आठ दशमलव आठ पाँच इंटू टेन की पावर आठ आठ पाँच गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह, और इंटू कितने का गुणा करेंगे? इक्यासी का गुणा कर लेंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है, इतना तो कर ही लेंगे आप। चलो, वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर स्थित आवेश पर दो दशमलव दो पांच न्यूटन का बल कार्य करता है। न्यूटन, न्यूटन बल, न्यूटन, न्यूटन का बल कार्य करता है, कितना बल? तो हम ये कह सकते हैं एफ की वैल्यू हमें दी है, एफ की वैल्यू सवाल में हमें कितनी दी है, एफ का मान हमें सवाल में दिया, वो दिया है दो दशमलव दो पाँच न्यूटन। कितना दिया है सवाल में हमें, इसका जो मान दिया वो दिया है दो दशमलव, सवाल में एफ बराबर दिया है दो दशमलव दो पाँच न्यूटन दिया है। उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात कीजिए। किसका मान पूछा है? तीव्रता का मान। यहाँ पर एक चीज मिसिंग है शायद। वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर स्थित आवेश पर, आवेश का मान नहीं प्रिंट होगा, ठीक है, आवेश कुछ होगा, आवेश यहाँ प्रिंट नहीं हो पाया। वैद्युत क्षेत्र किसी बिंदु पर, वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर स्थित पांच कूलाम कहाँ, कितना है, पांच कूलाम का आवेश पर दो पांच कूलाम के आवेश पर दो दशमलव दो पांच न्यूटन का बल कार्य करता है। उस, उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, यानी क्यू और दिया है, क्यू का मान कितना दिया है, पांच कूलाम, कुछ ही मान लो, हमारे अंदाज से पांच ही कूलाम होगा, ठीक है। अब निकालो वैद्युत क्षेत्र तीव्रता, क्या होता फॉर्मूला, सिंपल सा होता, वैद्युत तीव्रता ई बराबर एफ अपॉन क्यू, क्या होता फॉर्मूला, ई बराबर एफ अपॉन क्यू, सही है। एफ का मान पूछा कितना आ जाएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, दो दशमलव दो पाँच। आवेश की बात करें कितना आएगा, फाइव। अगर फाइव को ऐसे डिवाइड करेंगे, देखो बेटा इसको डिवाइड करेंगे, सबसे पहले आएगा जीरो पॉइंट आएगा पाँच चौको बीस और पचम पच्चीस, यानी आंसर आ जाएगा zero point four five newton प्रति कूलाम। कितना आंसर आ जाएगा, न्यूटन प्रति कूलाम, यानी उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता zero point four five newton प्रति कूलाम होगी। आगे चलो, एक स्थान पर सौ, एक, एक स्थान पर एक हजार न्यूटन प्रति कूलाम का वैद्युत क्षेत्र, यानी वेक्टर ई, वेक्टर मतलब ई, वैद्युत तीव्रता ई की वैल्यू, ई की वैल्यू हमें कितनी दी है, ई की वैल्यू हमें दी है एक हजार न्यूटन प्रति कूलाम। कितनी दी है, इस कैपिटल ई का मान दिया एक हजार न्यूटन प्रति कूलाम, पूर्व की ओर डायरेक्शन बता रहा। इस क्षेत्र में ऐसी वस्तुएं स्थित हैं जिस पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, वस्तु पर लगने वाले बल की दिशा का परिमाण, एक स्थान पर एक हज़ार न्यूटन प्रति कूलाम का वैद्युत क्षेत्र है, ठीक है। इस क्षेत्र में ऐसी वस्तुएँ स्थित हैं जिस पर जिस पर पाँच इलेक्ट्रॉनों के, अच्छा यहाँ भी नहीं लिख पाए, ठीक है, जिस पर जो भी हो देख लेना है, जो भी आपकी वैल्यू हमें लग रहा है दस की पावर पाँच है, यहाँ पर कितना है पाँच, ठीक है, दस की पावर पाँच इलेक्ट्रॉनों का अधिकता है, वस्तु पर लगने वाले बल की दिशा और परिमाण बताने हैं, ठीक है, क्या बताना, बल की बल बताना है, ठीक है। चलो देखो हमें पता है क्यू निकालने, ध्यान समझना, क्यू, तो क्यू बराबर होता है my dear student, Q बराबर होता है एन ई, क्या होता है एन ई, तो क्यू बराबर एन ई, एन का मान हमें दिया है सवाल में, कितना दिया है, एन का मान हमें सवाल में दिया है दस की पावर पाँच, दस की पावर पाँच इलेक्ट्रॉन का दिखता है, प्लस सॉरी इंटू, और इस इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है एक दशमलव छः गुणे one point six into ten की पावर माइनस उन्नीस, यही होता है। अगर इसे और सॉल्व कर लें तो Q का मान जो निकलेगा वो निकलेगा कितना, Q का मान निकलेगा one point six into one point six into ten की पावर माइनस फोर्टी, कितना आ जाएगा फोर्टी, कितना मान आ जाएगा फोर्टी, यही तो मान आएगा, ठीक है। यानी हमारा यहाँ से जो मान आया वो कितना आया, यहाँ से जो मान आया वो हमारा मान आया कितना, अरे भगवान परेशान कर रहा है तो कंप्यूटर। देखो यहाँ से Q1 की वैल्यू आ गई, तो एक दशमलव छह गुणा दस की पावर चौदह कूला हो गया। अब हमें पूछी तीव्रता, बिल्कुल सिंपल तरीका से लगा लेना, ठीक है। E बराबर, E बराबर क्या करोगी, E बराबर F upon Q, आप तो कर ही लोगे, ठीक है, वीडियो भी बहुत बड़ा हो रहा है। यानी कैपिटल ई बराबर F upon Q, F का मान कितना दिया एक हजार न्यूटन, क्यू का मान एक दशमलव छह दस की पावर चौदह, बस सॉरी दस की पावर माइनस चौदह, इसे सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा, ठीक है, ओके। हीलियम के नाभिक, अब देखो हीलियम के नाभिक, हीलियम के नाभिक के कारण उसमें एक, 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 उसमें एक, एक, एक की दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एक मीटर, ठीक है, एक मीटर की दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गणना करना है, ठीक है। आगे देखो हीलियम, ध्यान समझना, हीलियम सबसे पहले तो केमिस्ट्री भाषा में बात करो, हीलियम, हीलियम का मतलब होता है, अगर केमिस्ट्री भाषा में बात करें हीलियम का मतलब होता है two H E four, symbol यही तो होता है, क्योंकि जब तक ये पता नहीं होगा तब तक नहीं लगेगा सवाल। ये क्या होता है टू एच ई फोर होता है। तो टू एच ई फोर का मतलब हो गया बेटा कि सबसे पहले बीच की दूरी, बीच की दूरी हमें कितनी दी है, स्मॉल are का मान हमें सवाल में दिया एक मीटर, ठीक, एक मीटर एक सेंटीमीटर जो भी दिया हो, ठीक है, ठीक है, एक, चलो एक, एक दिया। इसके बाद हमसे कहा कहा है कि एक मीटर या एक किलोमीटर जो भी आपकी वैल्यू दो वो देख लेना भाई, है इसमें छप नहीं पाई। स्मॉल are का मान एक मीटर हो गया, सवाल में दिया है। अब हीलियम की बात कर रहा है, मुझे आवेश चाहिए। अब ध्यान से देखना, ध्यान से। हीलियम का पर, हीलियम का जो सिंबल होता है वो होता है टू एच ई फोर। क्या होता है? टू एच ई फोर होता है। जब टू एच ई फोर होता है तो हमेशा याद रखना हीलियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? टू होता है, क्योंकि हीलियम का जो परमाणु क्रमांक होता है, दोबारा साफ करके लिखें, कम समझ में आ रहा है। चलो हीलियम का जो, हीलियम का जो परमाणु क्रमांक होता है वो कितना होता है? चलो हीलियम का हमने बताया क्या होता है, टू एच ई फोर। अब, अब सही दिख रहा है, देखो ये जो परमाणु क्रमांक हीलियम का दो होता है, इसका मतलब होता है कि इसका परमाणु क्रमांक दो है, अर्थात इसमें प्रोटॉनों की संख्या दो है, अर्थात, अर्थात इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या भी दो है। यही तो मतलब होता है न्यूट्रॉनों, सॉरी गलत हो गया, इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो, प्रोटॉनों की संख्या दो और इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो, क्योंकि चार में से दो जाएँगी, दो जब बचेगा तब होती न्यूट्रॉन संख्या। हमें सिर्फ इलेक्ट्रॉनों की संख्या से मतलब होता है, तो हीलियम का परमाणु क्रमांक कितना है? दो, यानी इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी दी है? दो, और एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है? एक दशमलव छह गुणे दस की पावर माइनस दस की पावर माइनस उन्नीस होता है। तो यहाँ से अगर आप क्यू का मान निकालेंगे my dear student, तो क्यू का मान निकलेगा, सॉरी क्यू का मान निकलेगा तो सोलह में मल्टीप्लाई कर दो इसका, सोलह में इसका मल्टीप्लाई कर दो, कितना निकलेगा? सोल, सोलह में जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे आप तो ये आ जाएगा सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है, सोलह दूनी बत्तीस आ जाएगा, यानी ये आ जाएगा तीन दशमलव दो हो जाएगा, तीन दशमलव दो गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस। आगे आवेश बस इस पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, लगा दो। ई बराबर बल नहीं दिया, ई बराबर क्या लगाएँगे, ई बराबर नाइन इंटू टेन की power nine into Q, Q upon R square होता है। क्यू का मान हमें कितना दिया है, तीन दशमलव दो इंटू टेन की पावर माइनस उन्नीस और बटे में बीच की दूरी एक, और एक का वर्ग एक ही होगा, एक का वर्ग कितना होगा, एक होगा। चलो आगे देखो, अगली लाइन से क्या आ जाएगा बेटा, नौ का मल्टीप्लाई करो, नौ दूनी अठारह की आठ, नौ दूनी अठारह की आठ हासिल लगी एक, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस हो गया। क्या हो गया, नौ दूनी अठारह की आठ हासिल लगी एक, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, यानी अट्ठाईस दशमलव आठ इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस में से दस की पावर नौ कम कर दो तो आंसर आ जाएगा दस की पावर माइनस दस, माइनस दस आ गया। ये दशमलव और इधर एक बढ़ा दो एक अंक, यानी आंसर आ जाएगा दो दशमलव आठ आठ, दो दशमलव आठ आठ इंटू दस की पावर माइनस नौ। कितना आंसर आ जाएगा? दो दशमलव आठ आठ गुणे दस की पावर माइनस नौ, मात्रक हो जाएगा न्यूटन प्रति कूलम। ठीक है, कब? जब यहाँ बीच की दूरी एक मीटर मान के चल रही, ठीक है, अगर एक किलोमीटर होगा तो छह कम कर देंगे, जो भी छह कम कर देंगे दस की पावर तीन या दो जो भी आ जाएगा। ठीक है, समझ में आया क्या नहीं आया? आगे चलो, नेक्स्ट सवाल है, ठीक है, अभी तो कुल है सवाल, वीडियो तो बहुत बड़ा हो रहा है। ठीक, आगे देखो, स्वर्ण नाभिक की, स्वर्ण नाभिक की त्रिज्या, स्वर्ण नाभिक की त्रिज्या छह दशमलव छह मीटर है। यदि नाभिक पर धन आवेश समान रूप से वितरित, देखना इसका स्वर्ण नाभिक की त्रिज्या छह दशमलव छह है, यानी स्मॉल are का मान है, स्मॉल are का मान कितना दिया है, वो हमें दिया छह दशमलव छह, छह दशमलव छह मीटर। ठीक है, यदि नाभिक पर धन आवेश समान रूप से वितरित हो तो इस आवेश के कारण आवेश की सतह पर स्थित किसी बिंदु पर क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। क्या कहा? स्वर्ण, आप सुनना, स्वर्ण नाभिक है, क्या दिया है? स्वर्ण नाभिक, स्वर्ण नाभिक की बात कर रहा है, ओके, हमें दिया है कि छह दशमलव छह, कितना दिया है? छह दशमलव छह की त्रिज्या है। जब आपको पता है my dear student के त्रिज्या की बात कर रहा है, त्रिज्या की बात कर रहा है तो त्रिज्या जो होगी वो इसके बीच की दो, मान लो दो पर कोई दो स्वर्ण है, मान लो एक, एक रखा लेफ्ट साइड एक राइट साइड रखा, तो त्रिज्या जब भी, और एक अगर सिर्फ हम एक, एक ही स्वर्ण मतलब सोने की बात करें, कड़ की बात करें, त्रिज्या तो वही तो चारों तरफ बीच की दूरी कहलाएगी पॉइंट। ठीक है, यानी ठीक है, तो यहाँ से बीच की जो, जो उसकी त्रिज्या है my dear student वो कितनी आ गई, वो आपकी आ गई छह दशमलव छह मीटर। ठीक है, कितनी आ गई? छह दशमलव छह मीटर। अब गोल्ड की बात करें, स्वर्ण की, सर ध्यान समझना, गोल्ड जो स्वर्ण होता है, स्वर्ण मतलब गोल्ड होता है, गोल्ड का जो होता है वो होता है आपका कितना, सेवेंटी नाइन, हाँ seventy nine point seventy nine परमाणु क्रमांक किसका होता है, वो होता है सेवेंटी नाइन ए यू. ध्यान से रखना, जो स्वर्ण होता है, सोना होता है, उसका होता है सेवेंटी नाइन ए यू, एक सौ पचानवे पॉइंट लगभग छियानवे के लमसम समझ लो। ठीक है, seventy nine point one one ninety six, समझ में आया। गोल्ड का परमाणु क्रमांक सेवेंटी नाइन होता है, तो अगर हम आवेश की बात करें तो इसका आवेश परमाणु क्रमांक उन्यासी होता है, तो यानी इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी उन्यासी होगी। इलेक्ट्रॉनिक संख्या कितनी होगी, उन्यासी होगी, यानी इसका मान कितना होगा एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान एक दशमलव छह गुणे दस की पावर माइनस होगा। और यहाँ से अगर हम क्यू का, क्यू का फाइनल आंसर निकालें तो गुणा कर दो, सोलह निम्मा एक चवालीस होत, सोलह निम्मा एक सौ चवालीस की चार हासिल लगी चौदह, सोलह सत्ते, हाँ, सोलह पाँच पच्चीस का नौ, हाँ सही, सोलह नौ एक चवालीस की चार हासिल लगी चौदह, सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह सत्ते एक सौ बारह, बारह दूनी चौबीस और एक सौ छब्बीस, कितना आ गया? एक सौ छब्बीस आ गया, यानी बारह दशमलव चौंसठ गुणे इंटू दस की पावर, सॉरी यहाँ नहीं होगा, यहाँ पॉइंट हो गलत हो गया, यानी एक सौ छब्बीस दशमलव चार, एक सौ छब्बीस दशमलव चार इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस। अगर इसे हम सही से लिखें तो इसका आंसर आ जाएगा एक दशमलव दो छः चार, दो अंक इधर आया, यानी दस की पावर उन्नीस में से दो कम कर दो, कितनी बचेंगी? दस की पावर माइनस सत्रह। आवेश आ गया। यहाँ से वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान हमसे पूछा है, क्या पूछा है? तीव्रता का मान, तो हो जाएगा capital E equal to capital E बराबर हो जाएगा एफ, कैपिटल ई बराबर हो जाएगा एफ अपॉन क्यू, सॉरी गलत हो गया, एफ अपॉन क्यू नहीं लगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बल का मेरे पास मान नहीं है, ठीक है, तो ये फॉर्मूला नहीं लगेगा। ओके, देखो ये मान नहीं लगेगा, कौन सा लगेगा यहाँ पर? यहाँ पर मान लगेगा कैपिटल ई बराबर, कैपिटल ई इससे पहले जो लगाया था वही लगेगा, कैपिटल ई बराबर नाइन इंटू टेन की पावर नाइन इंटू क्यू की वैल्यू रख देंगे, कितनी हो जाएगी? One point two six four into ten की पावर माइनस सत्रह, बीच की दूरी कितनी है? छः दशमलव छः, यानी इसको हम लिखेंगे छः दशमलव छः और इसका हम क्या कर देंगे? होल, और इसे सॉल्व कर लेंगे। सही है, बिल्कुल सिंपल। देखो सॉल्व कैसे करेंगे, 6.6 को दो बार लिखना, six point six into six point six, point से पॉइंट काट देना और पर, और इसे छाछठ को ऊपर नीचे काट देना, जितना कट जाए कट जाए, जो बचेगा उसे गुणा करके भाग देना, आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो अब इतना तो कर ही लोगे, थोड़ा सा करना सीखो। 50 कूलम, देखो पांच, पांच कूलम बिंदु आवेश से कितनी दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता 450 वोल्ट प्रति मीटर होगी। ध्यान रखना तीव्रता का मात्रक वोल्ट प्रति मीटर भी होता है, यानी कैपिटल ई का जो मान दिया है वो हमें सवाल में दिया है कितना, कैपिटल ई का मान दिया है 450, कितना दिया है 450, और मात्रक दिया वोल्ट प्रति मीटर, ये भी तीव्रता ही है, ठीक है। और आवेश कितना दिया है, आवेश मान दिया है 5 कूलम, कितना दिया है 5 कूलम। कितनी दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, लगा दो फॉर्मूला, अभी हाल जो बताया बस एक ही फॉर्मूला लग रहे तीन चार सवाल बताओ, फिर भी नहीं आप लोग लगाते। नाइन इंटू टेन की पावर नाइन इंटू क्यू का मान कितना दिया है 5 कूलम, बीच की दूरी हमें पता नहीं, हमने आर रख दी, ठीक, बीच की दूरी हमने आर रख दी, पता नहीं मुझे, ठीक, कोई दिक्कत, लेकिन हमें कैपिटल ई का मान तो पता है कितना है 450, कितना मान दिया है 450, इसका मान हमें कितना दिया 400, पचास। ध्यान समझना कितने जल्दी कैलकुलेशन करेंगे और कैसे करेंगे, ऐसे ही रहने दो, ठीक है। पहले हम तुम्हें समझाते हैं। इस आर स्क्वायर जो है बेटा इसको उधर ले चलो, तो ये हमारा बन जाएगा R square is equal to बन गया, इस, इसका इसमें गुणा कर दो नौ पना पैंतालीस, nine into five equal to forty five हो गया, नौ पना पैंतालीस, दस की पावर नौ से एक जीरो चुरा लो तो यहाँ पर एक जीरो लगा दो, ये हो गए चार सौ पचास। कितने हो गए चार सौ पचास। दस की पावर, दस की पावर नौ से एक जीरो चुरा ली तो कितनी बच गई, दस की पावर आठ। और इधर चार सौ पचास का क्या था, उधर गुणा था तो इधर क्या हो जाएगा, भाग हो गया चार सौ पचास से चार सौ पचास कैंसिल। आर स्क्वायर का मान है दस की पावर आठ, यानी स्मॉल are का मान दस की पावर आठ का वर्गमूल, देखो दस की पावर एट बचा, दस की पावर आठ, और इसकी पावर आधी कर दो, दस की पावर आठ की पावर आधी करो कितने, दस की पावर फोर, यानी स्मॉल are का जो मान आएगा वो कितना आएगा, दस की पावर चार मीटर। लग गया था जी सवाल। चलो आगे चलें, अगला सवाल है उस विद्युत, उस विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा जिसमें एक इलेक्ट्रॉन पर उसके भार के बराबर विद्युत बल कार्य का। ध्यान समझना, अब इस सवाल को जरा ध्यान से देखना, हम्म, कलर चेंज कर लें, ग्रीन में ग्रीन नहीं रेड ले लें। चलो, उस विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा जिसमें एक इलेक्ट्रॉन पर उसके भार के बराबर लगता है। देखा ध्यान समझना, एक आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा फर्स्ट ईयर और नाइन्थ से, डब्ल्यू बराबर एम जी पढ़ा था, ओके। एक फॉर्मूला हमने आपको पढ़ाया इस, इस इंटर वाले चैप्टर में, कैपिटल ई बराबर एफ अपॉन क्यू पढ़ाया है, यानी तीव्रता बराबर बल बटे आवेश पढ़ाया है, यानी कैपिटल ई बराबर एफ अपॉन क्यू पढ़ाया। अगर हम कैंची गुणा कर दें तो ये हमारा बन जाएगा एफ बराबर, एफ बराबर, सही है, तो यहां से हमारा मान बन गया, देखो क्या बन गया, कैपिटल ई बराबर एफ अपॉन क्यू। अगर एक मान के नीचे गुणा कर दिया तो हाँ यहां से आंसर बन गया एफ बराबर ई इंटू क्यू। क्या बन गया, डब्ल्यू बराबर एम जी, ई बराबर एफ अपॉन क्यू, कैंची गुणा कर दिया तो एफ बराबर ई क्यू बन गया। ध्यान से देखना, आपको पता होगा बेटा ये जो डब्ल्यू बराबर एम जी होता है ये एक तरह का बल होता है। क्या होता है, बल, क्योंकि इसका जो मात्रक बनता है वो हमारे न्यूटन, एक तरह का बल ही तो होता है संतुलन की अवस्था में। ये, ये कंडीशन कब बनती है, संतुलन की अवस्था में, याद रखना कब बनती है, संतुलन, ठीक है। संतुलन की अवस्था की अगर बात करें, ये W बराबर एम जी होता है और F बराबर एम ई पढ़ा होगा, F बराबर एम जी भी बन जाता है एक ही जगह, तो, तो यू एम जी जो है वो F के बराबर ही तो हुआ। अगर दोनों मान हम बराबर कर दें तो यानी हम ये कह सकते हैं जो एम जी होगा वो किसके बराबर होगा, एम जी जो होगा वो किसके बराबर होगा my dear student, M G आपका होगा ई क्यू के बराबर। किसके बराबर होगा, ई क्यू।
ये लाइन याद कर लो, चाहे बनाना सीख लो, सही है। यानी एम जी बराबर आपका होगा एम जी बराबर ई क्यू। हमसे लगने वाले बल कार्य करता है, हमसे उस वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई पूछी है, ई हमसे ई का मान पूछा है, तो हम ई निकालेंगे, तो ई बराबर हमारा यहाँ से बन जाएगा ई बराबर ई बराबर एम जी और अपॉन क्यू, क्या बन जाएगा ई बराबर एम जी अपॉन क्यू, इतना बन गया। ठीक है, आगे चलो, कोई दिक्कत यहाँ तक पहले ही बताओ, ब्लैंक आ रहा, चलो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, आप चलो आगे। एम की बात कर रहा, इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा बेटा, तो इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है, सॉरी इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान क्या हो गया, पहले पेंसिल ले लें, हाँ इस, इसे साफ करते हैं, ये तो समझ में आ गया होगा, ठीक है, ओके, ठीक, ओके, बहुत बहुत धन्यवाद। ये, ये वो साफ कर है, ठीक है, आ चलो देखो आगे देखो, स्मॉल एम का मतलब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पर जो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है वो होता है नौ दशमलव एक गुणे दस की पावर माइनस इकतीस किलोग्राम होता है, इंटू जी जो होता है, जी होता है गुरुत्वीय त्वरण, इसका मान होता है नौ दशमलव आठ होता है। क्यू होता है आवेश, उस आवेश जो होता है इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है वो होता है नौ दशमलव सॉरी एक दशमलव छह गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस कूलम। यही तो एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है या नहीं होता बताओ, सही है। अब हम क्या करेंगे, नौ दशमलव एक और नाइन पॉइंट एट इन दोनों का आपस में हम कर लेंगे गुणा। गुणा करने की, चलो कल आपका वीडियो संभवतः अगर खत्म हो गया, ये आपकी न्यूमेरिकल खत्म हो गई, ठीक है, तो आपको परसों आपका वीडियो मिलेगा। देखो 9.8 और 9.1 दोनों का गुणा मुश्किल से देखना, थोड़ा ट्रायल दे दें। गुणा कैसे करना देखो ट्रायल में देखना है, है किसमें देखना, ट्रायल में, ठीक है, ट्रायल देख लो। परसों अगर अभी न्यूमेरिकल जो खत्म हो जाए इस चैप्टर के थोड़े से, फिर हम आपको सिखा देखो जैसे हमें गुणा करना है इक्यानवे का, ठीक है, इक्यानवे गुणा नाइन्टी एट, इन दोनों का गुणा करना है आपस में, कोई दिक्कत पहले बताओ, कोई दिक्कत नहीं। मुझे पता होना चाहिए इक्यानवे जो है वो सौ से कितने कम है, नौ कम है, और अट्ठानवे सौ से कितने कम है, दो कम है, यही तो कम है, बस लिख लिया। अब क्या करना है, हमें जोड़ना है, इक्यानवे माइनस दो जोड़ोगे तो कितने बचेंगे, नवासी, कितने बचेंगे, नवासी। अगर इक्यानवे में माइनस दो जोड़ोगे तो कितने बचेंगे, नवासी बचेंगे, ठीक। और चाहे ऐसे कर लो अठ नवासी, चाहे अट्ठानवे माइनस नौ जोड़ो तो नवासी बचेंगे, नौ दूनी अठारह, यानी तो आपका जो गुणा आ गया वो गुणा कितना आ गया, गुणा आपका आ जाएगा नवासी इंटू अठारह, सॉरी नवासी अठारह, और पॉइंट दो अंक वाला लगा दो, यानी आंसर आ गया नवासी अठारह। कितने जल्दी गुणा हो गया, हो गया, ठीक है। इस ट्रिक को, इन, इस तरीके को परसों बार बार आता रहता, ठीक है।
चलो ठीक है, तो यानी हम क्या करेंगे, इन दोनों का आपस में क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे, ठीक है। इन दोनों, इन दोनों का हम आपस में जब, इन दोनों का जब आपस में गुणा कर लेंगे, ओके, जब इन दोनों का आपस में हम क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे, तो इन दोनों का गुणा अभी आलम ने बताया, बिल्कुल देखो एक बिल्कुल सिंपल तरीका, जो इक्यानवे हैं वो सौ से कितने कम है, नौ कम है, नौ और कम कर दो अपने मन से, यहीं से कहा दें, इक्यानवे जो है वो सौ से कितने कम है, नौ कम है, सॉरी इक्यानवे है वो सौ से नौ कम है, ठीक, और अट्ठानवे सौ से कितने, दो कम है, तो इसके जो कम है वो इसमें से कम कर दो, अट्ठानवे जो है सौ से दो कम है, तो इक्यानवे में से दो कम कर दो, कितनी बचेंगी, नवासी, नवासी, चाहे समझ लो जो अट्ठा जो इक्यानवे है वो नौ कम है सौ से, तो नवा अट्ठानवे में से नौ कम कर दो तो नवासी बची, बात एक ही है, ये दो कम है, ये नौ कम है, नौ दूनी अठारह, गुणा कर दो लग गया, ऐसे गुणा करना है स्टाइल में, यानी हमारा आंसर आ जाएगा नवासी दशमलव अठारह। आ गया, कितना आ गया, नवासी दशमलव अठारह, और बटे में कितना आ जाएगा, बटे में आ जाएगा वन पॉइंट से पता नहीं क्या हो गया इसमें, सही नहीं चल रहा अभी, नवासी दशमलव अठारह, ठीक है, और इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस ऊपर जाएंगी प्लस की, उन्नीस में से इकतीस, सॉरी इकतीस माइनस की है, इकतीस में से उन्नीस कम कर दो, कितनी बचेंगी, बारह, जो भी बचे दस की पावर बारह बचेंगी शायद, बारह बचेंगी, बारह, हाँ बारह बचेंगी, कितनी बचेंगी, बारह, ठीक, सॉल्व कर लेना। ओके, तो इसी के साथ ही आज का आज के जितने भी आपके सवाल थे संभवतः हमने सही तरह से आपको बताने की कोशिश की है, ठीक है। Okay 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 okay, good bye.